मेरा नाम है राजेश्वर मैं नभी मुंबई निरूल से आया हूँ और मुझे यहाँ पर लेके आ रहा है मेरे दोस्त श्री अजीम मुल्तानी ने तो मैं एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता हूँ तो मेरा ये कहना है हम जो लोग जो बोलते हैं कि मैं हिंदू हूँ मुसलमान बोलता है मैं मुसलमान हूँ सिख बोलता है मैं सिख हूँ क्रिश्चन बोलता है मैं इसाई हूँ तो सब लोग अपने अपने धर्म का अपना परिचय देते हैं तो मेरा सवाल ये है कि इस धर्म को बनाया किसने है और अगर बनाया है तो किस मकसद से बनाया है क्या हम सिर्फ एक धर्म को मान नहीं सकते हैं जो कि इंसानियत धर्म है और कोई धर्म को ना माने, ना हिंदू, ना मुस्लिम, ना सिख, ना इसाई और किसी भी धर्म को कबूल करवाना क्या जरूरी है? मैं अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है और थोड़ा, और एक सवाल इसके साथ में जुड़ा हुआ है, सर, मैं पुछना चाहूँगा बिना किसी धर्म को कबूले बगेर, क्या इनसान नेक और सही रास्ते पर चल नहीं सकता है? और ये जो अपने अपने धर्म के गुरू हैं, वो किसलिए अपने धर्म का प्रचार करते हैं? और किस मकस्द से करते हैं? ये मेरा प्रशन है बहुत अच्छा सवाल है, कि लोग कहते हैं मैं हिंदू हूँ, मैं मुस्लिम हूँ, मैं सीख हूँ, मैं इसाई हूँ तो ये धर्म को किसने मनाया धर्म होना चाहिए कि सिर्फ बिलकुल सही है धर्म होना चाहिए और वो होना चाहिए इनसानियत और क्या धर्म को भाई साथ पूछते धर्म होना चाहिए कि फिर पूछते क्या धर्म को कबोल करना जरूरी है और क्या एक धर्म में मानना जरूरी है भाय साब ने अच्छा सवाल किया कि कौन कहता है मैं मुस्लिम हूँ कोई कहता है मैं हिंदू हूँ कोई कहता है मैं हिसाई हूँ कोई कहता है सुख हूँ एक धर्म को किसने बनाया और धर्म होना चाहिए एक आपका पहले भाग जो सावाल का बिल्कु साहिए कुरान में लात अला अला फर्माते सुरह अल-इमरान में सुरा नम्बर तीन आयत नम्बर उन्नीस में इन्न दीन इन्दल्लाह लिस्लाम अल्ला के नस्दीक सिर्फ एक ही दीन साहिए वो है अपनी जिन्दगी अल्ला के खुदा के इश्वर के भगवान के एकामात के मताबिक बसर करना तो दीन होना चाहिए एक ही ये कितने दीन किसने बनाया इन्सानों ने बनाया आपका सवाल था किसने इन्सानों ने बनाया हमारा खालिक हमारा मालिक हमारा रब, हमारा इच्वर, हमारा भगवान, हमारा अल्ला सिर्फ एक ही दीन बनाया, एक ही मख़ब बनाया, वो है अमन हासिल करना, शांती हासिल करना, सलामती हासिल करना अपने खाले के एकामात के मताबिक जिन्दगी बसर करने के बाद इसलिए दीन, मजब, खालिक ने सिर्फ एक ही बेजा लेकिन वक्त के दौरान मिलावट होते गए मिलावट होने के वज़े से अल्ला ने दूसरे नभी बेजा, दूसरी किताब बेजे फिर मिलावट हुए, फिर नए मजब, फिर और एक दूसरे पेगंबर बेजे, और एक किताब बेजे, उससे सही करने के लिए इस तरीके से अल्ला के रसूल मुम्म सुर्ण वर्माते, कि अल्ला ने इस जमीन पे एक लाग चौबीस अजार पेगंबर बेजे कई किताबे बेजे, आखरी किताब, कुरान में लिके रहा है, सुर्ण राद में सुर्ण नमर 13, आयत नमर 38 में, कि हर कौम पे, मैंने पेगंबर बेजा सुर्य राद सुरा तेरह आयत नमर 7, और सुर्य राद सुरा नमर 13, आयत नमर 38 में, कि हर दोर में हमने एक किताब नाजल की, आखरी किताब है खुरान, आखरी पेगंबर मुमस صल्द नम, तो हमारे खालिक ने एकी मध़ब भेजा हमने उसमें मिलावड पैदा कि मध़ब का गर सही मानी ले हिंदू का का मानी है हिंदू की क्या मानी हिंदू की मानी ये है कि जो इंसान हिंदूसान में रहता है जो इंडस्ट वैली के इस सरफ रहता है उसे कहते हिंदू ये लफ सबसे पहले बार इस्तिमाल क्या था अर्बों ने हिंदुसानी के लिए तुम इस लफ के एतिबार से मैं हिंदू हूँ उसके बाद लोगों ने का कि हिंदू वो जो बुद्परस्थी करता हुग गलत है तो सही मानी हिंदू के सिकाई उस पर अमल करता है मैं कहता हूँ कि मैं जो अपने आपको इसाई कहते है उससे जाजा इसाई हूँ क्योंकि मैं इसाई लिए सलाम के बातों पर और अमल करता हूँ बनिस्बत वो लोग जो अपने आपको इसाई कहते है तो उसलिया से मैं और पका हिसाई हूँ जू का मतलब क्या जू का मतलब वो जो खुदा से अल्ला से मौबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब वो जानता है क्या अच्छा है क्या बुरा है इसलिए खालिक जो कहता है हमाद को बनाने वाला जो कहता है उसके एकामात पे चलने से अच्छे मुसल्मान बन सकते और सबसे जादा सबस्ता मुसल्मान बन सकते और इनसान बन सकते मैं पूछना चाहता हूँ आप मानते है खालिक में खालिका मतलब मुझे नहीं पता मनाने वाला आप एक किश्वर में मानते है एक खुदा में मानते है या ने एक खुदा में मानते है ने मैं तो सभी जगा जाता हूँ मंदिर जाता हूँ मस्जिद जाता हूँ लेकिन मैं किसी को मानता नहीं मैं इसे भी मानता हूँ मैं भी मंदिर जाता हूँ मस्जिद जाता हूँ एक पावर जो है जो हमको रूल करती है मैं उस चीज़ को मानता हूँ एक पावर दो पावर ने ना एक पावर को मानते हैं दो पावर को मानते हैं मैं भी एक पावर को मानता हूँ मंदिर बिजाता हूँ मस्जिद बिजाता हूँ लेकिन मंदिर जाके भुद परस्ती ने करता हूँ मूर्ती पूजा ने करता हूँ क्योंकि वो पावर कहती है मुर्ती पूजा मत करो मुर्ती मतलब वो पावर वाले को आप कम पावर दे रहे बराब ना सारे पावर को मुर्ती में जा रहे तो हिंदु मजब कहती है मुर्ती पूजा मत करो इसाय मजब कहती है मुर्ती पूजा मत करो कुरान कहता है मुर्थी पूर्जा मत करो एक पावर उसको पावर कहो इश्वर कहो खुदा कहो अल्ला कहो लेकिन एक है ना के दो है एक ही है बेलकुस एक पावर को मानते बिल्कुल एक इश्वर को मानते बिल्कुल एक खुदा को मानते बिल्कुल मेरे परदाजा भी कहते हैं एक जमी gehört कहते हैं हाँ तो पूजा with वे आप गलत काम से बशेता हो डोनों में तक्रा हो है आप गलत काम से बचते हैं फिर बोलते हैं गलत काम करते हैं मैं गलत काम से बचता हूँ आपने का मुर्ती पूजा करना गलत है मैं मुर्ती पूजा करता हूँ गलत काम से बचता हूँ तीनों में टकराओ है मैं हिंदी में जरा कमजोर हूँ आपने कहा कि मूर्ती पूजा करना गलत है लेकिन फिर भी मैं करता हूँ और गलत काम से बचता हूँ दोनों कॉंटे डिक्टेंगे शराब पीना गलत है फिर भी पीता हूँ और गलत काम ने करता हूँ अरे प्यूंगा तो बलात करूंगा ना आपने पीते अच्छी बात है अल्हम्दलिल्ला लेकिन मूर्ती पूजा करना शराब पीने से और भयानक है मूर्ती पूजा करना शराब पीने से और खतरनाक है आपके वेद में लिखे ला है बाइबल में लिखेला है गुरान में लिखा है तो क्यूं करते बचने का है तो उस पावर उस टाकत, उस अल्ला, उस खुदा उस भगवान के एकामात पर अमल करो मुर्ति पूजा करने से क्या मिलेंगा आपको आप गुरान मज़िद परो गुरान मज़िद आथी पेका में उस पावर का तो अगर आप जानते हैं कि मुर्ति पूजा गलत है तो गलत काम से का सही रस्ता मिल सकता है चोरी करना गलत है लेकिन मैं क्या करता हूँ चोरी करता हूँ और गरीबों में बाटता हूँ तो यह गलत है महिनत करके महिनत करो और हलाल की कमाओ और गरीबों में बाटो उसी तरीके जो आप जानते हैं मूर्ती की पूजा खलते हैं फिर क्यों करते हैं क्योंकि आपके परदादा करते आए है मेरे परदादा कहते थे दुनिया चपती है लिए कि मैं कहता हूं दुनिया गोल है कि चपती है आपके परदादा क्या कहते थे चपती क्या गोल गोली कहते थे परदादा आपके बाप दादा ने परदादा गोली कहते थे कभी हजार सार पहले बिल्कुल कोन से आपके दादा का नाम क्या था पता ने हाँ तो आप खाली है हवा में फेक रहे हाँ इंसानियत हजार सार पहले कहती थी कि दुनिया चपती है आपके दादा का नाम क्या मैं नहीं कूँगा ना साइंटिस बुक में आपके परदादा का नाम क्या है आपके परदादा क्या कहते थी दुनिया चपती है के गोले जब भीए ले तुए आप तरक्य कर चुके जब तरक्य करते हैं घलत चीज़ को छोड़ देने का है अब भूत परस्ती करेंगे चोड़ देंगे कोशिच करूंगा चोड़ने की यह बाद हुई ना यह मर्दानी बाद हुई ना माशाला यह अच्छी बात है कि भाई साब मानते हैं एक पावर में एक खुदा में एक इश्वर में बद्परस्ती गल्त है और कोशिच करेंगे इसको छोड़ने के अप मानते हैं कि महमसर्ण पेगंबर है पता नहीं मुझे नहीं मादा नहीं इसलिए मैं चाहूँगा कि आप कुर्रान में पढ़िए मैं आपको कुर्रान में चीर का तर्जमा दूँगा अंग्रीजी जानते होँ से पढ़िए इस्ते आप हिदायत पाएंगे और इन्शाला जो भी ब्श्किला आते आप मुझे पूछ सकते या हमारे इदारे को लिख सकते और जब आप एकदम संतुष्ट हो जाएंगे कि आप एकदम अच्छे अभी आप इंसान है और अच्छे पीजडी बनेंगे उस दिन का में इंतिदार करूँगा